पर 2 पे चलते हैं, यहाँ भी dy by dx की ग्याद करना है, पहला question दिया है, x minus y बराबर में है πाई, यह नहीं है, तो लिखता हूँ differentiating with respect to x, सबसे असान question दे दिया हम तो, x का differentiation 1, y का differentiation dy by dx और constant का 0, इसको उधर ले जाओ, या इसी को उधर लेकर चल जाओ, 1 आगया आपका dy by dx का value, ठीक है, चलिए अगला question,